नगरपरशद सुजानपुर में कारेरत एक महला कर्मी की रिपोर्ट पोजिटिप आई है सुरक्षा एवम एतियातन के मद्य नजर रिपोर्ट पोजिटिप आने के बाद नगरपरशद के कारेले सुजानपुर को एक दिन के लिए बंद कर दिया गया है अब इसे पुन है, सेनिटाइसर करने के पाद जंता की सेवा के लिए खोला जाएगा बताते चलें के स्वासे विबाग सुजानपुर की टीम दोरा नगरपरशद सुजानपुर के तमाम अधिकारियों कर्मचारियों के सेंपल जांच के लिए गए है रैपेड टेस्ट के माधिम से करिब दो दर्जिन टेस्ट लिए गए जिसमें एक महिला कर्मी की रिपोर्ट पोस्टिब आई है इसके साथ चार कर्मियों के सेंपल मेडिकल कॉलेज हमिरपुर में जांच के लिए बेज़े जा रहे हैं नगरपरशद अरिकारी के साथ जिनके सेंपल जांच के लिए नहीं लिए गए हैं उनके सेंपल भी शीगर जांच करने के लिए जाएंगे खंट स्वास्ते अधिकारी रमेशन ने बताया कि नगरपरशद सुजानपुर की एक महिला कर्मी की रिपोर्ट पोस्टिब आई है उधर नगरपरशद अधिकारी संजे कुमार ने बताया कि महिला करमे की रिपोर्ट पोजिटिव आने के बाद नगरपरशद करेले बंद करवा दिया गया है सनिटाइस करने के बाद और अगामे निडेश मिलने के बाद इसे पुने खोला जाएगा